नई और प्राणी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं असलाम वालेकुम नमस्कार सस्रियकाल दोस्तों मेरे नाम हाश्रम वाली के में गोता होरू पट्याला पंजाब से और इस टेम में जिला फतेगर साहिब और सानीपुर वाले बुल के उपर खड़ा हूँ और यहां से एक दर्दनागासा हो गया यहां पे ना अभी थोड़ी देर पहले कोई भाई है जो सानीपुर गाउं से वो गिर गी है तो उनको डूंडने के लिए हमें पट्याले से बुलाया गया अब हम उनको डूंड रह करते रहे ना और जो चैनल पर नवे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करने और बैल आइकन जुरुत बाद ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिक्रिक्शन आप तक पूझे तो चली दोस्तों अपने सफर को सुरू करते बाकी बाते हम वीडियो के अंत में करें सबसे पहल सब्सक्राइब करने पृड़ी मिली तो अब मैंने परिबार को बagar वाड़ा रहे हैं और नको फोन कर दिया कोले आ रही हैं परिवार की मेरे पास ये पक्रतृव लगा उन् CG और पांस चारacked केotomत्री लेडिवी14380 के सब्सक्राइब और पानी कंतर है यह लग दॉस्तों अ से पहले परिवार को देड बॉड इनके हवाले करते हैं बाखी बाते हैं वैदियो पूरी समझ गल अब को सारी बात बताइंगे लगए किस तरह दो वीडियो के अंद तक बने रहे और दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर दिरूल करते रहे ना बस यह अपील होती है आप से ताकि हमारा कोई भी ऐसा वीडियो एक वारे लोजा इससे हमारा चैनल दुबारा फिर से खड़ा हो जाए परिवार के मेंबर हैं सारे तुसी चलते हैं सारी है पुठी चलती है पाजी जिननी भी आंदे ना हो को मजन दिया एदी फैमिली दे मेंबर कॉन ने पाजी है तोड़ा की लगता है मेरी जीजाई ने तुसी कंप्लेंट दर जिक्रार के बाजी घुम्सूद की वारे ठीक है जी आजी आजी प्लोटिंग टेर में पुछे तोड़ा की लगता है मैं पिछान लिया पाजी है तो दोस्तों ये परिवार आगया डेट बोटिका मैं इन से पूछना सर की काल होगी थी जड़ा बंदा अपना जी मेला इदा पैसा अब तो पहला दे नाम दस्तों बंदे नाम की एए जग जी सिंग सानीपूर पेंट जिला फतेगड साइब हांजी की गालो कि दी नेर चेकी में डेग गया है इता हर्मिक बंदा सी जी मच्छी आनू अट्टा पौन जानदा सी डेली अच्छा से दा मोटर सैकल मिले गया तो दोस्तों ये धार्मी की बंदा था टाउट नहरों में डालने के लिए आता था मच्छी को और इसकी डेड़ बोड़ी हाथ के हाथ यहां पे मिलगी ओनली मतर तीन गंटे के अंदर ये 25 से 30 किलोमेटर ये डेड़ बोड़ी तैर के यहां पाजी गर्दन्नों नहीं पा सकते केस कुछ और बन जेगा जेगा जेकर दननों पाती तो डेटबोड़ी निकालने के परतिक रहा है जो वह सुरू होगी है हमारे दो गोता हो रहे हैं जो राजी कुमार और सामकुमार यादव डेटबोड़ी को बाहर निकाल रहे हमारे डुनों रसी ना इन भाईयों के यादो पकड़ागे ना डेटबोड़ी को ठाकर सिद्धी की गाड़ी के अंदर रख दो बस दो जोने कहा के खड़गी खोल यह बस तो दोस्तो दो से तीन गंटे के अंदर यह बोड़ी बरामत होगी है अब उसको निकालने की जो परती के रिया हो शुरू हो गया परिवार यहां पर खड़ा है घर का एक लोता चिरा गए वे देख लो जो अब इस तरह की गलतियां करते हो नहरों के किनारे को इसलिए के कहते हैं नहरों किनारे के ऊपर समल के रहे ना जी इनसान को अब बिलकुल फ्रेस और ताजी ड़ड़ बोड़ी बिलकुल है गटी तेना टाक्यां खोल दो भी रहे उड़ले आली इदर ली हाँ जी तहर बाबाजी खड़े ने इदर खोल दो हाँ एई दोनों ओ भी अग अगली खोल लो बस बाजबावरी राख दो तुसी मेनू फोन करते हो मुला जीमानू मैं फोन कर दूंगा फोन करते हैं यहां शिद्धा फतेगड साब लाके जानी है अधि इंदर लाके ज़ए फोन कर दी तो ड़ड़ बोडिक अंदर इस साब से देखा जा रहा है बजन है नहीं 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 कटीना हिलाओ टाकियां भटलो हाँ अगली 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 शिद्धा पूरा परफेक्ट आजेगा ना यह ड़ड़ बोड़ी गाड़ी के अंदर देखो रखपाई जा रही है और मैनत बहुत लगती है इस काम के अंदर अगली टाक्की बंद कर दो चलो गंडा खेड़ी चलो अगली ताक्की बंद कर दो चलो ही गंडा खेड़ी चलो मैं कर देना फोन टेंसान लो तुषी सीवल हस्पिताल लूँ चलना आगे चलो मैं आ रहे हैं कि चलो पहले कड़ी लेगे चलो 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 तो पुरिवार अब इसको लेके जा रहा है जी अब जीला फटेक्ट साइब सरकारी सीवल होस्पिटल जो है वहाँ पर पुछेंगे इसके बाद इसका पोस्पाडम होएगा उसके बाद इसका अंतिम संस्कार होएगा यह सानीपुर जिला फटेकट साइब कर रहने वाल है और गर का इक लोता चिराग है जो बुझ गया गर से तो दोस्तों यह ती वो डेट बोडी इसके बारे में मैं आपको बता रहा रहा सानीपुर गाओं है जिला फटेगर साइब के अंदर पड़ता है और वहां कहीं रहने वाला था अच्छे खाते पीते घर से दो बच्चों का बाबता इसके दो बच्चे थे और घर का एक लोता चिराग था अपने माता पिता का एक लोता बच्चा था और आगे इसके भी बच्चे थे तो घर का जो जो सिस्टम तो सारा बिगड़ चुका है क्योंकि ने जो घर के अहलात है उन्होंने आके परिवार में को बताएं किस तरीके से विचारी रहते थे ऐसे नहीं किस तरह की आर्थिक तंगी थी बढ़िया खाते पीते घर से ता अच्छे परिवार स सिलिप होने कारण लोग इसके पिछे भागे बचाने के लिए तो लेकिन कोई तैराक ना होने के कारण तुर भागे वर्स इस विचारी की मिरुत्ति होगी नहर के अंदर डूबने तो इसकी डड़ बोड़ी जो मातर 24 किलोमेटर आके गंडा केड़ी के फास हमें इस सब्वाभ को निवार हैं हरियाना पंजाब दिली राज्स टान के अंदर हमें हमारा काम कर रहे हैं घर बोंखैर शेक्राइब समस्क्राइब कर लें अगर मेरे किसी बी तरह की आपको पर नंबर चाहिए तो आप मेरे को संपरक करना मैं आपकी जो भी कोई हेल्प कर पाऊंगा जिस तरह की भी आपको नहर के बारे में पूंद के बारे में कोई है तो मैं आपकी जरूर करूँगा तो दोस्तों आज का विडियों हम यह स्वाप करते हैं कल फिर एक नहीं कानिक नहीं विर्गी हात में लेंगे अलवी दो झाल झाल झाल